हलो फ्रेंट्स तो आज हम बनाएं जा रहे हैं स्टिकर्स अंड लगाज वी स्टाक मेकिंगन स्टिकर्स तो इसब से पहले आपको आपको एक शीट लेनी है और उसके ओपर जिस भी शेप का आपको स्टिकर बना रहे हैं एक smileys तो आज मैं smileys ही बना रही हूं और it's your choice कि आपने कौन सी बनानी है so मैं smileys ही ड्रॉआ करूँगी और गई smileys मैंने ये बना ली है और बस इनके faces रहे गए है so it's your choice कि आपने कौन सी faces की बनानी है मैं only simply बना रही हूं एक smiley face और बखी भी आपको ऐसे ही कर लेने है so let's we do so guys मैंने इसको sketch से outline भी कर ली है इनकी और उसके बाद हमें tape लीनी है और इस सारे page पे हमने tape लगा देनी है और सबसे पहले आप tape लगाओ so friends मैंने ये सारी emojis बना ली है मैंने only दो ही style choose कि है एक sad और एक happy और guys पहली बार को एक pink color की emojis बना रहा है और जो की हूं मैं so अब हमें इसको tape से करना है so मैंने इसको cut करके किया है because बाद में अच्छे तरीके से cut नहीं होता so सबसे पहले आप cut कर लो और उसके बाद आप tape करना इनको so सबसे पहले हम इसको tape कर लेते है so friends our emojis are ready so जब मैंने इनके उपर टेप लगा के थोड़ी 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 सी टेप रहने दिया साथ में so that कि हम इसको glue कर सके और अगर हम इसके साइड पे tape means कि थोड़ी थोड़ी टेप ना cut करते so इसलिए फिर हमें यहां पे गम लगानी थी so double double हो जाना था इसलिए मैंने साथ में थोड़ी सी टेप भी रहने दी है और इसको आप में जिस पे भी लगाना है आप लगा सकते हो so like इसी तरह के से यह glue हो रहे है अगर हम इस पे tape side से पूरी cut कर लेते तो हमें फिर गम यूज करनी पढ़नी थी so इसलिए मैंने साथ में थोड़ी सी टेप रहने दिया पूरी cut नहीं की है और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चालों को कर दो सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक जरूर करना थैंक्यू पर वाचिन मैं वीडियो